USA यानि United States of America में एक जगा है Texas. वहाँ पर एक छोटा सा शेहर है जिसका नाम है Cactus City. उस Cactus City से एक आदमी सामान खरीदने के लिए जाता है New York City में और वहाँ की एक खुबसूरत मॉडल पर फिदा हो जाता है. फिर वह उसके उपर तरह तरह से लाइन मारने की कोशिश करके उसे पटाने की कोशिश करता है. लेकिन मॉडल है कि कमबक्त उसे घास डालने को तयार ही नहीं है. दोनों अपने अपनी तरफ से पूरा जोर लगाने में जुटे हैं. और ये सब कुछ हो रहा है O.Henry की एक बहुत ही मज़ेदार कहानी में जिसका नाम है The Buyer from the Cactus City. तो आए सुनते हैं ये कहानी और देखते हैं कि इस सारी रस्साकशी का क्या नतीजा होता है. और ये तो आपको पता ही है कि जो टिपिकल O.Henry ट्विस्ट है वो कहानी के एंड में ही आता है. तो आए देखते हैं कि ये कहानी कहां कब क्या मोड लेती है The Buyer from the Cactus City. ये अच्छा ही है कि नाक और गले को पकड़ने वाला ये बुखार और जुकाम यानि हे फीवर टेकसस की Cactus City के स्वस्थ परिवेश में नहीं होता. क्यूंकि वहां के कपड़ों की बहुत ही मशूर और उम्दा स्टोर नवारो और प्लैट पर कोई छींकने की हिम्मत भी नहीं कर सकता. Cactus City के 20,000 लोग अपनी मनपसंद चीजों के लिए अपने चांदी के सिक्के खुल कर लोटाते हैं. इस कीमती धातु का एक बड़ा सा हिस्सा नवारो और प्लैट की जेब में जाता है. उनकी बड़ी सी पक्की बिल्डिंग में इतनी जगा है कि वहां एक दरजन भेडें चर सकती हैं. यहां से आप Rattlesnake की खाल की टाई, मोटर गारी या 85 डॉलर्स वाला बिलकुल नए फै माल हुआ करते थे और उनके दिमागी व्यापार में खूब चलते थे. उन्होंने ये बात समझ ली थी कि मुफ्त की घास खत्म हो जाने के बाद ये जरूरी नहीं था कि संसार का चकर रुख ही जाए. नवारो और प्लैट का सीनियर पार्टनर था नवारो. वो 55 साल का आध इतना लंबा सफर करने के मूड में नहीं था. और इसका कारण ये था कि अब धीरे-धीरे वो बुढ़ा हो रहा था. दुपहर होने से पहले ऑफिस में कई बार अपनी घड़ी देख लिया करता था. उसने अपने जूनियर पार्टनर से कहा, जॉन इस साल माल खरीदने इस बातचीत के दो हफते के बाद एक व्यक्ती लोवार ब्रॉडले इलाके में बनी चोगों और सूट की थोक की दुकान जिस्बॉन एंड सन में दाखिल हुआ. वो टेकसास स्टाइल का पूरा सूट पहने हुए था. काला फ्रॉक कोट, चोड़े किनारे वाला मुलायम है और तीन-चार इंच उंचा कॉलर और उसके उपर काली पिटेलोहे की टाई. बुड़े जिस्बॉम की आँखे बास जैसी थी और याददाश्थ हाथी जैसी थी. उसका दिमाग बढ़ाई के रूल की पहले की तरह तीन बार में खुलता था. वो एक पोलर बेर की तरह लु इसलिए आप आए हैं. हम उनकी जगा मिस्टर प्लैट यानि आपका स्वागत करते हैं. प्लैट ने मुस्कुराते हुए कहां. बिल्कुल सही निशाना लगाया है आपने. और मैं ये जानने के लिए आपको 40 एकड जमीन दे सकता हूं कि आपने ये किया कैसे? जिस बाम ने खीसे निपोरते हुए कहां. मैं जानता था. जैसे कि मैं ये भी जानता हूं कि इस साल अलपासों में 28 इंच यानि 15 इंच ज्यादा बारिश हुई. और मैं ये भी जानता हूं कि इसी कारण से नवारो एंड प्लैट सूखे सालों के 10,000 डॉलर के बजाए इस साल 15,000 डॉलर का स्वाद जाता रहेगा. जिनको आप रियो ग्रान के उस पार से या ऐसी ही किसी और जगह से चोरीची पे हासिल करते हैं. क्योंकि वो खुले आम मिलते ही नहीं. अब तक दो पहर बीत चुकी थी और दिन का काम खत्म हो चुका था. जिस बॉम ने प्लैट को आधा सिगार पिन को ठीक कर रहा था. जिस बॉम ने अपने बेटे से कहा, अबी आज रात को तुम्हें मिस्टर प्लैट को घुमाना फिराना होगा. वो हमारे 10 साल पुराने ग्रहक हैं. मिस्टर नवैरो जब भी आते थे तो मैं उनके साथ खाली टाइम में चेस खेलता था. लेकिन मिस को देखेंगे और ग्रामो फोन पर अंडर दा ओल एपल ट्री गाना सुनेंगे तब तक साढ़े 10 बज जाएंगे. और मिस्टर टेकसास अपने कंबल में घुसने को तयार होंगे. मुझे साढ़े 11 बजे कहीं खाने पर जाना है. लेकिन उससे पहले वो मिसिस विंसलो के हव वाले होंगे. अगली सुबह 10 बजे प्लैट कारोबार के लिए तयार होकर दुकान में पहुचा. जिस बॉम ने खुद उसकी आवभगत की. नवारो और प्लैट अच्छे कस्टमर्स थे और खरीदारी में अपना डिसकाउंट लेना कभी नहीं छोड़ते थे. अपनी यहां रहना बिल्कुल पसंद नहीं करूँगा. कल आपका बेटा और मैं थोड़ा इधर उधर घूमने गए थे. आपके यहां पानी तो अच्छा है, लेकिन रोश्नी का इंतिजाम क्याक्टर सिटी में ज्यादा बेटर है. क्या आपको ऐसा नहीं लगा, मिस्टर प्लैट कि हमारे यहां ब्रॉडवे पर काफी लाइटिंग है. जिस बॉम ने पूछा, प्लैट ने उसी तलखी से कहा, हाँ है और बहुत सारी चायाएं भी हैं. बस आपके यहां के घोडे मुझे अच्छे लगे. जबसे मैं यहां आया हूँ, मुझे एक भी क्रॉबेट के दर्श नहीं हुए है. जिस बॉम ने एक ठंडी सांस ली और उसे सूट के नमूने दिखाने उपर ले गया. उसने एक क्लर्क से कहा, जरा मिस एशर से कहो कि यहां आएं. कुछ पल बाद ही मिस एशर आईं. और नवारो एंड प्लैट के मिस्टर प्लैट को पहली बार ऐसा लगा, कि रुमानियत और सुन्दर्ता की अद्भुत उजली आभा उसके उपर पूरे जोडशोड से अवतरित हो रही है. वो किसी पत्थर की मूर्ती की तरह वहीं खड़ा का खड़ा रह गया. उसकी फटी-फटी सी आँखें मिस एशर पर जैसे जम कर रह गये. मिस एशर ने उस खुबसूरत लड़की जिनको मीडियम कहा जाता था. उसके मेजरमेंट्स भी 38, 25, 42 के स्टेंडर्ड मेजरमेंट्स से थोड़े बहतर ही थे. जिस बॉम में काम करते हुए उसे दो साल हो चुके थे और वो अपने काम को अच्छी तरह से समझती थी. उसके निगाहों में ए इन प्रिंसेस गाउनों को देखें. आपके यहां की आबो हवा में ये खूब अच्छी तरह से चलेंगे. पहले ये पहन कर दिखाईए मिस एशर. और फिर वो बहतरीन मॉडल बड़ी ही तेजी से एक से बढ़कर एक पोशाकों को पहन कर दिखाने लगी. वो एक पोशाक पहनती. सामने आकर उसे दिखाती. फिर फुर्ती के साथ ड्रेसिंग रूम में जाकर उसे बदल कर दूसरी पहन कर आ जाती. हर बार वो पहले से ज्यादा गजब धा रही होती. वो पूरे कॉन्फिडेंस के साथ खरीदार के सामने खड़ी होती. और वो अवाक अचल उसे बस ताकता ही रह जाता. जबकि जिस बॉम बड़े ही मीठे शब्दों में हर पोशाक का बखान करता जाता. मॉडल के चेहरे पर उसकी मंद मंद पेशेवर मुसको रहट थी. जैसे वो उकता हट के अपने भावों को छिपा रही हो. जब ये नुमाईश खत्म हुई, तो प्लैट थोड़ा जिजकता हुआ सा नजर आया, जिस बॉम को थोड़ी चिंता हो गई कि उसका ग्राहक कहीं और माल देखने का विचार ना कर ले. लेकिन प्लैट तो मन ही मन बस कैक्टर सिटी में सबसे अच्छी जगह के बारे में सोच रहा था और उनमें से ऐसी एक जगह चुनने की कोशिश कर रहा था, जहां वो अपनी होने वाली पत्ने के लिए एक घर बना सके. वो पत्नी जो उस पल ड्रेसिंग रूम में लेवेंडर और महीन रेश्मी जाले का एक इवनिंग गाउन बदल रही थी. जिस बॉम ने उससे कहा, कोई जल्दी नहीं है मि जिजरात है. आपको इन धामों में ऐसा माल और कोई नहीं दे सकता. वैसे मुझे ऐसा लग रहा है कि आप नियू यॉयॉक में थोड़ा बोर हो रहे हैं. और ठीक भी तो है, असल में बात ये है कि आपको लड़कियों का साथ नहीं मिल पा रहा है. क्या आप एक खुबसू और प्यारी बच्ची है. ये आपको खुश रखेगी. प्लैट ने हैरान होते हुए कहा. लेकिन वो तो मुझे जानती तक नहीं. मेरे बारे में वो कुछ नहीं जानती. क्या वो मेरे साथ जाएगी? जिस बाम ने भौहें उची करके कहा. क्या कह रहे हैं? क्या वो जाएग में थी. वो शांत थी. और उसके अंदर थोड़ा सा घ्रिना का भाव था. जिस बाम ने उससे कहा. मिसर प्लैट आज रात तुम्हारे साथ डिनर पर जाना चाहते हैं. मिस एशर ने छटको ताकते हुए कहा. जी हां क्यू नहीं? मुझे बहुत खुशी होगी. किस समय जान थी. वहां कोई बैठक भी नहीं है. इसलिए आपको हॉल में इंतजार करना होगा. मैं तयार रहूंगी. ठीक साढ़े साथ बजे, मिस्टर प्लैट और मिस एशर ब्रॉडवे के एक रेस्टोरेंट में बैठे थे. मिस एशर काले रंग की एक साधी जीनी पोशाक पहने थी प्लैट को बिल्कुल नहीं पता था कि ये उसके रोजमर्रा के काम का ही एक हिस्सा था. एक अच्छे वेटर की मदद से प्लैट ने बढ़िया खाने का ओर्डर दे दिया. लेकिन उसमें वो सब शामिल नहीं था, जो आमतार पर ब्रॉडवे में खाने से पहले लिया जाता है. मिस एशर ने एक मोहक सी मुस्कान बिखेरी और बोली, क्या मैं पीने को कुछ नहीं ले सकती? हाँ, क्यों नहीं? बिल्कुल जो तुम चाहो. मिस एशर ने वेटर से कहा, एक ड्राय मार्टेनी प्लीज. वेटर ने मार्टेनी लाकर मिस एशर के आगे रखी, तो वो शराब है. तुम शराब नहीं पी सकती? तुम्हारा पहला नाम क्या है वैसे? मिस एशर ने एकडम ठंडे स्वर में कहा, मेरे नजदी की दोस्त मुझे हेलन कहते हैं. प्लैट ने मेज पर आगे जुकते हुए कहा, सुनो हेलन, कई सालों से, जब खेतों में बसंत के रास्ते ही मुझे लगा, कि वो लड़की बस तुम ही थी. मैं कल अपने घर वापस जा रहा हूँ, और तुम मेरे साथ चलोगी. और ये बात मैं अच्छी तरह जानता हूँ, क्योंकि जब तुमने पहली बार मुझे देखा, तब ही मैंने तुम्हारी आँखों में इस बात ही टेबल पर सरका दी. मिस एशर ने अपने फोक से उस अंगूठी को वापस प्लैट की तरफ सरका दिया, और सक्त लहजे में कहा, हद से बाहर मत जाएए. प्लैट ने जवाब दिया, मैं एक लाख डॉलर का मालिक हूँ, मैं तुम्हारे लिए वेस्ट टेकसास में सबसे बढ़िया घर बनवाऊंगा. देखिए मिस्टर, अगर आपके पास दस करोड भी हो, तो भी आप मुझे खरीद नहीं सकते. समझे मिस्टर खरीदार, मैं नहीं जानती थी कि मुझे आपको इस तरह से लतारना पड़ेगा. पहली बार में आप मुझे दूसरों की तरह नही जाना पड़ता है, नहीं तो हमारी नौकरी चली जाएगी. इसलिए जो आप लोगों के मन में आता है, बोलते रहते हैं. आप उन सारी बातों को भूल जाएए. मैंने आपको शरीफ इंसान समझा था, लेकिन मैं गलत थी. प्लैट को अचानक जैसे सब कुछ समझ में आ गय है, और एक लेक भी है. वहाँ पुराने मकान को तोड़ कर थोड़ा और पीछे को एक नया मकान बनाया जा सकता है. मिस एशर ने थोड़ा और भी ज्यादा खीजे हुए स्वर में कहा, आप बंद कीजी अपना राग. मुझे लगता है कि अब वो वक्त आ गया है कि मैं आप जैसे लोगों को ये समझा दूं कि आपकी जगा असल में कहा है. मुझसे ये उमीद की जाती है कि मैं आपके साथ डिनार पर और लंच पर जाओं और आपको खुश रखूं ताकि आप उस बूढ़े जिस बॉन का माल खरीदें. लेकिन आप प्लीज मुझसे ये उमीद ना करें कि मैं आपके खरीदे किसी मकान में रहने के लिए जाने वाली हूँ. प्लैट ने सवाल किया, क्या तुम्हारे कहने का मतलब यह है कि तुम इसी तरह से और ग्रहाकों के साथ भी जाती हो और वो सब तुम से ऐसी ही बाते करते हैं जैसी मैंने की हैं. जी हाँ, लेकिन वो सारे के सारे नाटक करते हैं। लेकिन एक बात मुझे कहनी पड़ेगी, कि आपने एक चीज में उन सब को मात दे दी। वो तो अकसर हीरों की बाते ही करते हैं। लेकिन आप तो सचमुच हीरा लेकर ही आ गए। तुम ये काम कब से कर रही हो हेलन। प्लैट ने पूछा, ओ, तो आपने मेरा नाम अच्छी तरह से रट भेलिया है, है ना। मैं आठ साल से अपने आपको इसी तरह से पाल रही हूँ। पहले मैं बालों वाले डिपार्टमेंट में थी, फिर मैंने पैकिंग का काम किया, फिर सेल्स गर्ल बनी, और फिर जब मैं बड़ी हो गई, तो मॉडल बन गई। तो मिस्टर टेकसास वाले, क्या आपको ये नहीं लगता कि थोड़ी सी शराब साथ होने से ये खाना थोड़ा कम बोरिंग हो जाता। प्लैट ने उसकी बात पर ध्यान दिये बिना कहा, देखो जाने मन, अब से तुम ये शराब बिलकुल भी नहीं पियोगी, ये सोचना भी मुझे बड़ा ही भयंकरसा लगता है, ठीक है, कल मैं दुकान पर आऊंगा, और तुमको अपने साथ ले जाऊंगा, मैं चाहता हू कि हमारे जाने से पहले तुम एक कार पसंद कर लो, यहां से हमें बस यही खरीदने की जरूरत है, ओफो मिस्टर प्लैट, अब बंद भी कीजिए ये सब, आपको पता नहीं, ये सब सुन-सुन कर मैं कितनी बुरी तरह से पक चुकी हूँ, इसके बाद प्लैट ने और जमकते हुए नजार आए, प्लैट ने कहा, तुम्हारी आँखों में आशु मुझे अच्छे नहीं लग रहे, आखिर बात क्या है है हेलन, मिस एशर ने कहा, प्लीज अब बस कीजिए मिस्टर प्लैट, मैं आपको साफ साफ बता दूँ, कि मैं आपके साथ खाने पर प्लैट ने उसे उसके हॉस्टल के दर्वाजे तक पहुचा दिया, एक मिनट के लिए दोनों गल्यारे में खड़े रहे, मिस एशर ने प्लैट को ऐसी नफरत भरी निगाहों से देखा, कि उसका पत्थर जैसा दिल भी कापने लगा, उसका हाथ मिस एशर की कमर पर अभी आधा ही कसा था, कि मिस एशर ने उसके गाल पर एक जन्नाटेदार तमाचा जड़ दिया, प्लैट हडबड़ा कर पीछे हटा, तो कहीं से एक अंगूठी गिरी और टाइलों वाले फर्ष पर उचलती चली गई, प्लैट ने टटोल कर उसे ढूंड लिया, मिस एशर ने कहा आपका ये बिकार का हीरा आपको मिल गया न, अब इसे लीजिए और यहां से चले जाएए मिस्टर खरीदार, अपनी हथेली पर चिकनी सुनहरी पट्टी को पकड़े हुए, टेकसास के खरीदार ने कहा, लिकिन ये तो दूसरी वाली थी, शादी वाली अंगूठी, मिस ए तभी मकान के अंदर से किसी ने दर्वाजा खोला और प्लैट ने कहा, गुड नाइट हेलन, मैं कल दुकान पर तुमसे मिलूँगा, और वो फुर्ती से वहां से निकल गया, मिस एशर करीब करीब दोड़ते हुए अपने कमरे में पहुँची, और उसने अपनी साथी टीचर को इस तरह जिंजोड दिया, कि वो बिस्तर में उठकर बैठ गई, और बुरी तरह से हर बड़ाय स्वर में भोली, हरे, क्या हो गया, क्या हो गया, क्या कहीं, आग लगी है, कहा है, कहा है, मॉडल ने जवाब दिया, यही तो मैं जानना चाहती हूँ, तुमने तो ज जोग्रफी पढ़ी है न, एमा, और तुम्हें पता होना चाहिए, जरा मुझे बताओ, यह शहर कहां पर है, क्या नाम था उसका, कैर, कैर, कैरकस, कैरकस सिटी, हाँ, हाँ, कैरकस सिटी, स्कूल टीचर गुस्से में भिनाते हुए बोली, तो तुमने इतनी सी बात के लिए मुझे नीद से जगाया है, और वो भी इतने भद्दे तरीके से, तुम्हारे हिम्मत कैसे हुई, और जो तुम यह पूश रही हो, कैरकस सिटी, वो तो वेनेजुएला में है, लेकिन क्यों, कैसी जगा है वो, प्लीज मुझे बताओ, अरे कैसी जगा है क्या, वहाँ तो ज जाना चाहती हूँ, कि कल मैं वहाँ पर जा रही हूँ, दोस्तां ये कहानी आपको कैसी लगी, इसके बारे में अपनी राय शेयर करना बिलकुल ना भूलें, और प्लीज वेडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें, जल्दे ही एक और कहानी के साथ आपसे फिर तब तक के लिए अलविदा